Hello friends, welcome to Surti designer. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिजाइनर ब्‍लाउज बनाएंगे और इसे हम प्रिंसेस कट पर बना रहे हैं, 34 साइज का बना रहे हैं। और अगर आप चाहें तो इसे 1 टक्स पर या 3 टक्स पर भी आप इसे बना सकते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पर मटेरियल लिया है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे Lining Fabric लिया है। कॉटन का जो Lining Fabric होता है ना, हमने वो ही लिया है। तो इसे हमें 1 मीटर लेना है। और ये जो सैंटून फैब्रिक है, इसको हमें हाफ मीटर लेना है। और यहाँ पर ये जो हमारा Main Fabric है वो टिश्यू फैब्रिक लिया है मैंने, देख सकते हैं आप। और ये मुझे दिखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा था, तो इसलिए मैंने ये ले लिया। तो देखिए आप यहाँ पर ये ऑर्गेन्जा फैब्रिक है, इसमें नॉर्मली आप कॉटन फैब्रिक भी लगा सकते हैं। ये देखिए, कॉटन फैब्रिक लगाएंगे तो ये इस टाइप का दिखेगा। मतलब मुझे इतना ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा था ये, क्योंकि जो ये टिश्यू फैब्रिक है ना उसमें शाइनिंग है और यहाँ पर अगर प्लेन फैब्रिक लगाते तो वो इतना खुल के नहीं दिखता। तो इसलिए मैंने यहाँ पर सैंटून फैब्रिक लिया है। सैंटून फैब्रिक को लगाने से देखिए इसमें अंदर भी शाइनिंग दिख रही है, क्योंकि जो सैंटून फैब्रिक है हमारा वो भी शाइनिंग वाला है। ये देखिए पूरा वाइट हो रहा है ये। और अगर आपको ऑफ वाइट करना है थोड़ा सा तो आप सिर्फ इसमें लाइनिंग यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए जो हमारा ये Main Fabric है, टिश्यू का फैब्रिक है, शाइनिंग वाला फैब्रिक है। टिश्यू में शाइनिंग तो होती ही है। और आप ये देखिए एम्ब्रॉयडरी इसमें बनी हुई है ऑफ वाइट कलर की, और इसमें मोती भी बने हुए हैं। तो ये पूरा वाइट फैब्रिक ही है। तो आज इसको हम मल्टी कलर की लेस लगाकर इसको हैवी लुक देने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर ये मैंने पिंक कलर की लेस ली हुई है। और ये जो सारी लेसें हैं वो हमको 1 से 1.5 मीटर ही चाहिए, ज़्यादा हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ हमें फ्रंट की डिज़ाइन के लिए ही हैवी लुक देना है। और अगर आप चाहें बैक में भी आप इसमें हैवी लुक दे सकते हैं, पर बैक में हैवी लुक देने से क्या होगा ना, वो पूरा हैवी हैवी हो जाएगा तो वो इतना अच्छा नहीं दिखेगा। तो इसलिए हम इसे सिर्फ फ्रंट में ही हैवी करेंगे। तो देखिए, तो इसे सिर्फ हम फ्रंट में ही हैवी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये पिंक कलर की लेस ली है, 1 इंच की है जो कि। दूसरी ये मल्टी कलर की लेस है, हाफ फ्लावर बने हैं इसमें, और ये मल्टी कलर की है। तीसरी कलर की जो लेस है वो है ब्लू कलर की, और ये नॉर्मली जो हम blouse में यूज़ करते हैं ना वो वाली फैब्रिक है, विदाउट शाइनिंग वाली। और ये जो चौथे नंबर की लेस है ये भी मल्टी कलर की है और ये स्ट्रेट है, और इसकी जो विड्थ होगी वो भी 1 इंच की होगी। तो ये जो सारी लेसें हैं वो हमको 1 से 1.5 मीटर ही यूज़ होनी है, ठीक है। तो अगर आपके पास पहले से कोई लेस रखी हुई हो या आप साड़ी में लगा रहे हो या बच गई हो, blouse की बच गई हो, तो आप उससे भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं, काफ़ी अच्छी लगेगी।
और यहाँ पर मैंने ये blouse लगाने के लिए स्पेशली ये लेस ली हुई है, तो हम यहाँ पर इसी को लगाकर बनाएंगे। तो देखिए टिश्यू फैब्रिक है, टिश्यू फैब्रिक में ज़रूरी नहीं कि आप सेंटून फैब्रिक लगाएं, पर मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। अगर आपको यूज़ नहीं करना है तो आप नहीं भी करें, चलेगा फिर भी। तो पर मैंने इसको थोड़ा सा अच्छा दिखाने के लिए इसमें सेंटून फैब्रिक यूज़ किया है। और यहाँ पर मैंने इसे 80 सेंटीमीटर लिया है। तो देखिए स्लीवलेस बना रहे हैं या आप छोटी स्लीव्स बना रहे हैं, तो स्लीवलेस अगर बना रहे हैं तो आपको सिर्फ हाफ मीटर फैब्रिक ही ये लेना है, पर मैंने यहाँ पर 80 सेंटीमीटर फैब्रिक लिया है। और अगर आप छोटी से छोटी जो स्लीव्स होती है वो बना रहे हैं तो उसके लिए भी आपको 80 सेंटीमीटर लेना है। और एल्बो तक की अगर आप स्लीव्स बनाते हैं तो उसके लिए आपको 1 मीटर लेना है। तो देखिए अगर आप 80 सेंटीमीटर भी, जैसे कुछ कुछ फैब्रिक आते हैं जो 80 सेंटीमीटर में ही आपकी एल्बो तक स्लीव्स बन जाती है। क्यों? क्योंकि उसके जो अर्ज होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, मतलब थोड़े ज़्यादा होते हैं नॉर्मल जो blouse होते हैं उनके अकॉर्डिंग। फैब्रिक की अर्ज देखकर ही आपको फैब्रिक लेना है। अगर ज़्यादा फैब्रिक हो, एल्बो तक स्लीव्स बना रहे हैं तो 80 सेंटीमीटर में भी हो जाएगा। तो ठीक है, ये तो कर ली हमने फैब्रिक की बात। और अब इन अब सारी लेसों को ही बना लगाकर हमें blouse को कंप्लीट करना है, तो वो हम किस तरीके से करेंगे। तो ये बहुत ही यूनिक डिज़ाइन है, तो मैं इसे फर्स्ट टाइम बना बना रही हूँ मल्टी कलर की लेस लगाकर और इतनी सारी लेस लगाकर। तो देखिए ये हम इसे लहंगे में भी पहन सकते हैं। कैसे कि जैसे ये वाइट कलर का पूरा हमारा blouse है, मल्टी कलर की हम इसमें लेस लगा रहे हैं, तो आपका जो लहंगा है वो भी आप वाइट कलर का ही ले सकते हैं। और इनमें से कोई सी भी एक मल्टी कलर की लेस आप लगा सकते हैं, है ना। एक मल्टी कलर की आप लेस लगाएंगे और blouse और जो हमारा लहंगा है वो तो पूरा वाइट ही है, सिर्फ लेस का ही इसमें वर्क काम रहेगा। और आप इसमें मल्टी कलर का दुपट्टा कैरी कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा दिखेगा। या आप जो बंधानी बांधनी जो दुपट्टे होते हैं वो भी आप इसमें कैरी कर सकते हैं। और या फिर आप पूरा इसको प्लेन रख सकते हैं लहंगे को, और मल्टी कलर का जो दुपट्टा होता है वो ले सकते हैं और उसमें इस टाइप की लेस लगा सकते हैं। या फिर आप पूरे ही लहंगे में इस टाइप की अगर लेस लगाएंगे तो आपका जो लहंगा होगा वो बहुत ही हैवी हो जाएगा, है ना। जैसे कि आपने शॉप से ख़रीदा हो उस टाइप का हो जाएगा, तो बहुत ही अच्छा दिखेगा वो भी। तो ये आपके ऊपर है कि आपको किस टाइप का पहनना है। तो मैं यहाँ पर जो इसका blouse है वो मल्टी कलर की लेस लगा कर ही हम इसको बनाएंगे। आप इसमें वाइट कलर का दुपट्टा भी यूज़ कर सकते हैं, तो वो आपके ऊपर है कि आपको किस टाइप का पहनना है। तो देखिए अगर वीडियो पसंद आए आपको तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा, चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और जो बेल आइकन होता है उसको भी आप ज़रूर से प्रेस करिएगा, उससे जो होता है आने वाली जो वीडियो की नोटिफिकेशन होती है वो आप तक आ जाएगी। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग को स्टार्ट करते हैं।
स्लीव्स की कटिंग करनी है तो पहले हम यहाँ पे मार्किंग कर रहे हैं तो टोटल लेंथ हमें 14 इंच की रखनी है। वन इंच इसमें प्लस किया मार्जिन का तो 15 इंच लेना है। बोट नेक के अकॉर्डिंग बना रहे हैं तो शोल्डर लेंगे सेवन इंच थर्टी सिक्स के अकॉर्डिंग। और आर्म होल भी हमें सेवन इंच ही लेना है क्योंकि थर्टी सिक्स में शोल्डर और आर्म होल दोनों सेवन इंच के होते हैं। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा यहाँ पे नाइन इंच और two point five inch plus करेंगे मार्जिन के लिए क्योंकि हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर रहे हैं। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा seven point five inch, two inch tucks के लिए लिया है और टू पॉइंट फाइव इंच मार्जिन के लिए। वन इंच से लाइन आर्मोल के साइड पर लाइन को ड्रॉ कर लेना है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। अब हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे तो इसके जो आई हुक है वो हम बैक में रखेंगे तो इसलिए हमें यहाँ पे हाफ इंच की मार्किंग कर लेनी है आई हुक की पट्टी के लिए। उसके साइड से शोल्डर लेना है सेवन इंच, आर्म होल भी सेवन इंच लेना है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट नाइन इंच और बैक पार्ट में टू इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। टोटल जो लेंथ है वो हमें फिफ्टीन इंच रख लेनी है। यहाँ से लाइन को ड्रॉ करेंगे। तो देखिए अगर आपको समझ में नहीं आता कि किस साइज़ में हमें किस तरह का मेज़रमेंट लेना है तो मैंने बोटने का चार्ट अपलोड किया है चैनल पर, आप उसे देखकर और बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने वेस्ट का fourth part two inch margin का और वन इंच बैक टक्स के लिए लेते हुए वन इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई दे दी है और इन पार्ट को हमें कट करना है। तो जैसे जैसे हमने मार्किंग की है वैसे ही हम कट करेंगे। तो फ्रेंड्स चैनल पर बहुत से डिज़ाइनर ब्लाउज़ की वीडियो अपलोड है, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं और बना सकते हैं। बहुत ही न्यू डिज़ाइन के पैटर्न मैंने वहाँ पर वीडियो अपलोड की है उसकी। और अब देखिए यहाँ पे प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे तो 3.5 इंच पे हमें मार्किंग करनी है। यहाँ से 3.75 इंच ले लेना है क्योंकि हम डिज़ाइनर ब्लाउज़ बना रहे हैं ना, इसलिए। तो वैसे तो हमें नॉर्मली यहाँ पर मार्किंग नहीं करनी होती है। अब यहाँ पे हमने टक्स पॉइंट लिया 10.5 इंच पर, उस प्रिंसेस कट का शेप दिया। टक्स की जो विड्थ है वो हम टू इंच की रखेंगे। और देखिए फ्रेंड्स इसमें हमें थोड़ा सा उठा हुआ बनाना है टक्स इसका, तो 2.5 इंच पे मार्किंग करते हुए इस तरीके से शेप दिया है। क्योंकि जो हम इसमें लेस की जो डिज़ाइन इसमें बनाने वाले हैं ना वो थोड़ी इसमें अटैच होगी, तो इसलिए हमें यहाँ पर उठा हुआ बनाना है इसे। तो इस तरीके से शेप दिया। नॉर्मल शेप आपको इसमें नहीं देना है, उठा हुआ ही शेप देना है आपको। ये देखिए इस तरह से। और अब यहाँ पे हमने ये सेंटून फैब्रिक लिया, इसको हमने डबल करके रखा और इस तरीके से ये सभी पार्ट्स हमें रख लेने हैं। तो जो फ्रंट वाला पार्ट है वो हमें बैक साइड पर यानी बंद भाग पर रखना है और जो बैक वाला पार्ट है उसको हम ओपन पार्ट पर रखेंगे, ओपन साइड पर रख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने इसको अच्छे से सेट कर लेना है। तो सेट आपको इस तरीके से करना है कि कोई भी जो आपका फैब्रिक है वो वेस्ट ना हो, बहुत ही पास पास इस तरीके से रखते हुए आपको कट करना है।
और ये बैक पार्ट को भी हमें कट कर लेना है। अब हम इसे Main Fabric पर कट करेंगे। तो देखिए Main Fabric की जो डिज़ाइन है वो ऊपर के साइड दी हुई है, तो जो डिज़ाइन होती है उसी को देखते हुए हमें इसे कट करना होता है। और ये वाला पार्ट भी हमने जो हमारी बैक साइड है उस पर रख लिया है, ये देखिए इस तरह से, और हमने इसकी कटिंग भी कर ली है। अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो पहले हमें रखना है Main Fabric रॉन्ग साइड पर, उसके ऊपर सेंटून फैब्रिक रखेंगे, वो भी हम रॉन्ग साइड पर ही रखेंगे। और उसके ऊपर लाइनिंग को रखते हुए इसके जो मोती है ना साइड के, वो हमें निकाल लेने, वरना क्या होगा ना कि जब हम स्टिच करेंगे तो मोतियों के ऊपर हमारी जो नीडल है वो आ जाएगी और सुई टूट जाएगी। तो इसलिए हमें जो साइड के मोती है जहाँ पर हमें स्टिच करना है वो मोती को आपको पहले निकाल लेना है और फिर आपको स्टिच करना है। तो साइड के जो मोती थे वो हमने निकाल लिए हैं और अभी इसे इस तरीके से सभी साइड से स्टिच करके इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हमने कट कर लिया है। तो ये देखिए दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए, इस पार्ट को भी स्टिच कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर ही हमारा Lining Fabric बचा हुआ था ना, वही हमने यहाँ पर इसको सेंटर से स्टिच करके जॉइंट कर लिया है। एक स्टिच हमने इसके ऊपर लगा ली है। इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए अच्छे से आयरन कर लेना है, इसमें कोई भी क्रिस नहीं आना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे 4.5 इंच पर। ये देखिए 4.5 इंच ले लेना है हमें यहाँ से। अब यहाँ पर नेक की जो लेंथ है वो हम रखेंगे 3.5 इंच। इस तरह से राउंड शेप देना है। तो आप इस तरह से गहराई में दे सकते हैं। तो देखिए जो नेक की विड्थ थी वो हमने 4.5 इंच ली है। तो आपको नेक की जो विड्थ है वो यहाँ पर 4 इंच की रखना है और फिर साइड से ये देखिए हाफ इंच इस तरह से मार्जिन आएगा, तो उसको साइड से लेना है। नेक की विड्थ हमें 4 इंच रखनी है और जो आप टोटल हमारा जो शोल्डर है वो हमने 4.5 इंच लिया है और 4 इंच का हमने नेक की मार्किंग की है। यहाँ से हम मार्किंग करेंगे। तो पहले हमें यहाँ से ऊपर की साइड से स्ट्रेट मार्किंग कर ली। अब देखिए यहाँ से हमें मार्किंग कर लेनी है। तो जो हमारा blouse है उसकी टोटल लेंथ कितनी रखी थी हमने, 15 इंच रखी थी। तो यहाँ पे 2 इंच प्लस करके लेना है, तो हम यहाँ पर 17 इंच पे मार्किंग कर रहे हैं। और ये वाली जो मार्किंग है वो हमें 9.5 इंच पे कर लेनी है और इस तरीके से वी शेप दे देना है यहाँ पर।
ये देखिए तो नेक की विड्थ हमने फोर इंच रखी थी, उसके साइड से हाफ़ इंच और हमने एक्स्ट्रा लिया है इसमें। और यहाँ से देखिए इस तरह से शेप दे दिया। तो जितनी भी हमारी blouse की टोटल लेंथ है, तो हमारी टोटल लेंथ थी फिफ्टीन इंच, उसमें हमें टू इंच प्लस करके हमने यहाँ पर सेवनटीन इंच पे मार्क किया है। अब Main Fabric को इसके ऊपर रखा, ये देखिए इस तरह से इतना एक्स्ट्रा होगा नीचे के साइड पर, तो इतना एक्स्ट्रा ही करना है हमें। अब हमने इसे Main Fabric और सेंटून फैब्रिक पर भी कट कर लिया। तो पहले हम सेंटून फैब्रिक रखेंगे और उसके ऊपर हम Main Fabric को रखेंगे और फिर उसके ऊपर हमें रखना है Lining Fabric को। इसको अच्छे से पिनअप कर लेना है और इसे हम साइड से स्टिच करेंगे। तो देखिए जहाँ जहाँ हमारे कॉर्नर निकले हुए हैं वहाँ पर कॉर्नर निकालते हुए हमें स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से स्टिच कर लिया। साइड का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसे हमें कट कर लेना है और पूरे ही नेक पर कट लगा लेना है। तो देखिए इस तरीके से कट लगा लेना है हमें और अब इसे पलट देना है। तो पहले जो एक्स्ट्रा नेक है उसको कट कर लेंगे और फिर हम इसे पलट देंगे। ये देखिए इसके जो कॉर्नर वगैरह है ना वो अच्छे से निकाल लेने हैं। कॉर्नर निकाल लिए, साइड से हम एक स्टिच करेंगे इस पर। नेक को भी स्टिच कर लेना है। तो देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक भी कट कर लिया है। अब इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और सेंटर पर हम एक मार्किंग करेंगे। तो चौक से हमें मार्किंग कर लेनी है इस पर और अब इसे हमें लेस लगाएंगे। तो सबसे पहले हमें सेंटर पर लेस लगाना स्टार्ट करना है। सेंटर से ही हम लेस लगाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमने पिंक कलर की पहले लेस ले ली है और इसको इस तरह से स्ट्रेट में स्टिच करना है। साइड से एक स्टिच और कर लेंगे। तो इस तरह से फोल्ड करते हुए ही करना है और पूरा नीचे तक हमें स्टिच नहीं करना है इसे। अब बिल्कुल साइड से हमने ये ब्लू कलर की लेस ली है वो लगाएंगे।
ये देखिए, और उस पर भी डबल स्टिच करेंगे। उसके साइड से ही एक और ब्लू कलर की लेस हमने लगा ली है। अब उसके साइड से मैंने मल्टी कलर की लेस लगा रही हूँ और उसे भी हमें इसी तरीके से स्टिच करना है। और पूरा नीचे तक हमें नहीं लगाना क्योंकि नीचे भी हम एक लेस और लगाएंगे। दोनों साइड से लेस लगानी है। तो देखिए हम एक साइड जो लेस लगा रहे हैं ना, दूसरे साइड भी हमें सेम वही लेस लगा लेनी और डिज़ाइन बना लेनी है। ये देखिए, और अब यहाँ पर हमने दूसरे कलर की लेस ली है, वो भी हमें यहाँ पर इस तरीके से लगानी है। तो यहाँ पे हमने पर्पल कलर की लेस ली, अब यहाँ पर हम रेड कलर की लेस लगाएंगे। तो आप यहाँ पर लेस इतनी सारी लगा रहे हैं ना, तो ऐसा नहीं है कि आपको कुछ भी लगा देना है, थोड़ा सा मिक्स मैच करके आपको यहाँ पर लगाना है, ताकि आप देख लीजिए आप पहले कि कौन सी किसके साइड में अच्छी लग रही है लेस, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर लगाना है। ये देखिए इस तरह से। तो मैंने देखिए यहाँ पर हाफ़ इंच की और वन इंच की लेस यूज़ की है। और तो आपके पास भी कोई सी भी लेस हो तो आप लगा सकते हैं यहाँ पर। और बहुत ही कम लेस में ये डिज़ाइन बनकर कंप्लीट होगी और दिखने में ये बहुत ही सुंदर दिख रही है और पहनने में इसका लुक भी बहुत डिफरेंट आएगा। तो ये देखिए जो एक्स्ट्रा लेस थी वो हमने कट कर दी। अब यहाँ पर मैंने एक और मल्टी कलर की लेस यूज़ की है। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए इसके साइड से मैंने एक और मल्टी कलर की लेस यूज़ की है। इसमें हाफ फ्लावर बने हुए हैं और इसको हमें बिल्कुल कॉर्नर पर लगाना है और कॉर्नर को निकालते हुए लगाना है ताकि दिखना चाहिए कि हमने यहाँ पर ये शेप दिया हुआ है। उसी तरीके से हमें लगानी है और नीचे के साइड भी हमें शेप देते हुए इसे लगाना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये वाली जो लेस अभी हम लगा रहे हैं ना, वो वाली लेस तो सिर्फ आपको थोड़ी सी ज़्यादा लेनी है, बाकी तो आपको थोड़ी थोड़ी ही लेस लेनी है क्योंकि ये वाली जो लेस है ना वो हम हमारा जो आर्म होल है वहाँ पर भी लगाने वाले हैं। ये देखिए अब सेंटर पर गैप रह गया है तो हमें यहाँ पर ये वाली लेस लगानी है। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पर जो लेस है उसका साइज़ देखकर ही मैंने पहले ये वाली लेस, ये सभी लेस लगाई हैं। नहीं तो फिर ऐसा नहीं करना है आपको कि आपने लेस लगा दी और बीच में गैप बहुत कम रह गया तो आपकी लेस नहीं लग पा रही है, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको साइज़ के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर लेस को लगाना है। अब देखिए यहाँ पर ये शेप देना है, कॉर्नर निकालना है। ये देखिए, तो यहाँ पर पहले हम इसे इतना स्टिच करेंगे। ये देखिए अब यहाँ पर एक कॉर्नर टाइप का बना लेना है, कॉर्नर टाइप का बन रहा है तभी आपको इसे स्टिच करना है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा और स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे प्रॉपर शेप आना चाहिए हमारा वी शेप, और अब इसे हम स्टिच करेंगे।
ये देखिए इस तरह से। इस पर साइड से एक स्टिच और करना है। तो इस तरीके से जो सारी लेस थी वो मैंने लगा ली। तो मैंने आपको पहले फोर लेस बताई थी, लेकिन यहाँ पर मेरे पास और लेस रखी हुई थी, इतनी बची हुई, तो मैंने वो लेस भी यहाँ पर लगा ली है। ये देखिए इस तरह से। तो देखना, देखने में कितना सुंदर दिख रहा है ये। और अब यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट करेंगे। और एक बार इसको आप आयरन, जो रॉन्ग साइड है उल्टी साइड पर आप एक बार आयरन कर लीजिए इसे अच्छे से, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और उसके जो धागे वगैरह है वो सब कट कर लिए। देखिए हमने आयरन कर लिया तो ये अच्छे से सेट हो गया फिनिशिंग के साथ। अब जो प्रिंसेस कट का पार्ट है ना वो हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो स्टिच करने से पहले आपके जो इसके मोती हैं साइड के वो आपको निकाल लेना है और फिर आपको इस तरीके से स्टिच करना है। तो देखिए इतना उठा हुआ हमने ये शेप लिया है यहाँ पर और दोनों जो प्रिंसेस कट के पार्ट थे वो स्टिच कर लिए हैं। अब यहाँ पर देखिए इसको इस तरह से शेप रख कर और इस तरीके से शेप देना है, हल्का सा, ज़्यादा शेप नहीं देना है, सिर्फ थोड़ा ही शेप देना है और इसको कट करना है। अब हमें यहाँ पर टू इंच की ये पट्टी लेनी है और इसे स्टिच कर लेना है। एक स्टिच हम, तो हमें यहाँ पर हल्का सा कॉर्नर निकालते हुए स्टिच करना है और एक स्टिच हम इसके ऊपर से करेंगे, उसे अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से। और अभी वाला जो पार्ट है वो हम इसके ऊपर रखेंगे। तो पहले हमें यहाँ पे सेंटर पर एक मार्किंग कर लेनी है रॉन्ग साइड पर, क्योंकि रॉन्ग साइड से हमें इसे स्टिच करना है। अब देखिए सेंटर के ऊपर ये जो सेंटर वाली लेस लगाई थी उसके ऊपर सेंटर को रखना है और यहाँ पर इस तरीके से हमें स्टिच कर लेना है। ये देखिए, तो अब हम नेक को यहाँ पर स्टिच करेंगे। सेंटर नेक का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट कर लिया है और पूरे ही नेक पर कट लगा लेना है। ये देखिए अब यहाँ पर इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे तो उससे पहले हमें यहाँ पर एक मार्क एक यहाँ पर स्टिच कर लेना है। तो इसे हमारा जो Lining Fabric है ना उसके ऊपर से ही हमें स्टिच करना है। इसे लेस के ऊपर से स्टिच नहीं करेंगे वरना वो आगे अंदर बाहर के साइड पर दिखेगी। और अब इस तरीके से हमें एक लेस के ऊपर स्टिच कर लेना है ताकि जो हमारा नेक है वो अच्छे से सेट हो जाए।
ये देखिए तो नेक को हमने स्टिच कर लिया और अभी यहाँ पर देखिए पैड रखना है, पफ रखना है, कफ, और उसके इस तरह से उठा उठा हुआ रहेगा तो हमें वहीं से इसे स्टिच करना है पकड़ते हुए अच्छे से। और वरना क्या होगा ना कि हम नीचे पैड नहीं रखेंगे तो ये स्ट्रेट ही स्टिच हो जाएगा, तो हम इसे पहनेंगे तो इतना पफ क्रिएट नहीं होगा। तो इसलिए आपको यहाँ पर पैड रखना है और फिर उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर स्टिच करना है। ये देखिए तो हमने इसे स्टिच कर लिया यहाँ पर और इसका पफ देखिए कितना अच्छा बन गया है। पहनने पर इसकी फिटिंग परफेक्ट आएगी। और अभी यहाँ पे देखिए मेरे पास ये मोतियों की लेस थी वाइट कलर की ही, तो हम नीचे के साइड इसमें लगा लेंगे। तो इसमें ज़्यादा लेस यूज़ नहीं हुई होगी ये मोतियों वाली, सिर्फ थोड़ी ही लेस यूज़ होगी। तो इस तरीके से हमें इसे लगा लेना है। तो देखिए मोतियों की लेस हमने लगा ली है तो इसका लुक और भी डिफरेंट हो गया है, बहुत ही यूनिक हो गया है। तो देखिए अगर आप इस तरह से कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं तो नीचे के साइड जो लटकन वाली लेस होती है वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, या आप मल्टी कलर की हो तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास वाइट कलर की थी तो मैंने वाइट कलर की यूज़ की। देखिए पैड रखने पर भी ये पूरा फिटिंग का आ रहा है, तो इसी तरीके से आना चाहिए। अब 0.75 इंच का आर्म होल को हमें कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। तो आर्म होल को हमने कट कर लिया और अब हमें बैक पार्ट की नेक को कट करना है। तो आप यहाँ पर नेक की जो विड्थ है वो फोर इंच रखेंगे आई हुक की पट्टी को छोड़ते हुए। नेक की जो लेंथ है वो हमने 3.5 इंच रखी है और टोटल जो नेक की लेंथ है वो हमें यहाँ पर ले लेनी है। तो हम उसे लेंगे 11 इंच और नेक की जो विड्थ है वो हम फोर इंच रखेंगे और इस तरीके से शेप देना है। इसे हम कट करेंगे। सेंटर से भी कट कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे पहले हमने सेंटून फैब्रिक रखा, उसके ऊपर Main Fabric रखा है राइट साइड पर, और उसके ऊपर लाइनिंग को रखते हुए नेक को हम स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर भी इसके जो मोती हैं वो आपको पहले निकाल देना है, अगर स्टिचिंग में आ रहे हैं तो उसके बाद ही आपको स्टिच करना है। साइड का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हमें कट कर लेना है, पूरे ही नेक पर कट लगाना है। ये देखिए इस तरह से पलटते हुए स्टिच करेंगे। इसे इसे पलटते हुए इसका जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकाल लेना है हमें और एक स्टिच इसके साइड से कर लेनी है।
बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है। कट कर लिया। अब यहाँ पर हमें हुक की पट्टी लगानी है, तो Lining Fabric को इस तरीके से रखते हुए स्टिच किया। दोनों साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है इसे अंदर के साइड फोल्ड करने के लिए, क्योंकि नेक और नीचे से हम इसे कंप्लीट कर चुके हैं तो हमें दोनों साइड हाफ हाफ इंच लेना है फोल्ड करने के लिए। इसको इस तरह से पलटते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई है और अब हमें आई की पट्टी लगानी है। इसे विड्थ में हमने थ्री इंच लिया और एक साइड से हमने इसे फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पर राइट साइड पर रखते हुए हमें इसे स्टिच करना है और इसको नीचे के साइड से और ऊपर के साइड से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए, इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। बैक टक्स लगाना है जिसकी लेंथ हम फोर इंच रखेंगे। अब यहाँ पे हमें शोल्डर को स्टिच करना है। एक स्टिच बैक साइड पर करनी है। अब यहाँ पे आर्महोल के साइड पर हम इस तरह से पट्टी को फोल्ड करते हुए लगाएंगे तो क्रॉस में हमें पट्टी कट करनी है और डबल करते हुए आर्म होल पर स्टिच करना है। कट लगाना है। तो फ्रेंड्स, आप इस blouse को होली पर भी पहन सकते हैं क्योंकि आजकल होली की ड्रेस भी बहुत ही ट्रेंड में चल रही है। तो वैसे भी हमने देखिए यहाँ पर मल्टी कलर और वाइट कलर में बनाया है, तो आप इसे होली पर भी पहन सकते हैं। और अब इस तरह से अंदर के साइड इसे फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। ये देखिए, तो आर्म होल कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे जो मल्टी कलर की लेस हमने नेक पर लगाई थी वही लेस हमें यहाँ पर लगानी है। तो हमें यहाँ पर टू इंच प्लेन छोड़ते हुए फिर हमने यहाँ पर लेस को लगाया है। टू इंच हमने इसलिए छोड़ा है कि वहाँ पर हमारी फिटिंग आएगी और फिटिंग में हम लगाएंगे तो ये लेस लेस जो है वो हमें चुभ सकती है, तो इसलिए हमने टू इंच को छोड़ते हुए बाकी में लेस लगाई है। अब सेंटर पर हमने पिनअप कर लिया और साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। साइड का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसे हमें कट करना है।
एक पैर का मार्जिन रखते हुए हमें स्टिच करने लेना है blouse को उल्टा रखते हुए। अब सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर और यहाँ पर वेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है और दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हम फिटिंग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें स्लीव्स लगानी है और स्लीव्स में भी इसी तरीके की लेस लगानी है तो आप लगा सकते हैं, उससे और blouse का जो लुक है वो बहुत हैवी हो जाएगा। तो फिटिंग लगा ली है तो blouse बनकर हमारा कंप्लीट हो गया। देख लीजिए आप कितना यूनिक डिज़ाइन लग रहा है इसका। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा। साथ में बेल आइकन भी ज़रूर से दबा दीजिएगा ताकि जो आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन होगी वो आपके पास आ जाएगी। Thank you. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय बाय।